लक्ष के प्रायोजक हैं कोटिल अक्याडमी प्रोग्राम में एक्सपर्ट्स करेंगे आपका मार्ग तर्शन और बनेंगे लक्ष हासल करने में मददगार हमारे खास कारिक्रम लक्ष में हम उन लोगों से आपको रूबरू कराते हैं जो शिक्षा के लिए बहतर काम कर रहे हैं चात्रों के मन में करियर को लेकर उठने वाले सवालों का जवाब देते हैं और कैसे शिक्षा का स्तर बढ़े इसके लिए कोशिश करते हैं और लक्ष की इस खास पेशकर्ष में हमारे साथ मौझूद हैं प्राइम वे हार सेकेंडरी स्कूल के डिरेक्टर आडी मंदलोई और प्रिंसिपल सरिता मंदलोई मौझूद हैं हमारे साथ और इसी के साथ रिया गुपता भी मौझूद है हमारे साथ स्टूडियो में जो प्राइम वे हार सेकेंडरी स्कूल में 12th PCM की स्टूडेंट हैं लक्ष में आप तीनों का ही बहुत स्वागत है जाले सबसे पहला सौब मेरा मंदलोई जी डिरेक्टर आपसे है सर आप अपने स्कूल के बारे में सबसे पहले तो हमें बताइए और आपके स्कूल में math stream के कितने students हैं और क्या कुछ activities कराई जाते हैं आपके school में जाना चाहेंगे स्थापना सन 2000 में हुई और इस्टूडेंट के विध्यारतियों के चोहमों की विकास के लिए विभिन प्रोग्राम स्कूल में करवाया जाते हैं कल्चर एक्टिविटी स्पोर्ट एवम एंड अधर्स ताकि बच्चों के माइन डवलब हो और एक मध्यमवर्गी बच्चों क में उट्स शिक्चा कैसी दी जाए उसके चेतर में हमारे विध्याले कार्ग कर रहा है और मैंस टी ब Penn करति अपने कि अध्यारी कैसे करते हैं क्या का अब्राइजिर्य्स विच्न करना चाहिए मैं अपना टाइम मेनिग्द Reef बहुत अच्छे से किया है और मैं उसे अच्छे से फॉलो भी करूंगी अपना बिना टाइम वेस्ट किये प्रॉपर शेडियूल के साथ अच्छे से उसको अपने काम को करूंगे पढ़ाई पूरी अच्छी तरीके से बिल्कुल अचले सरिता मंडलोई जी आप से भी एक सव सवाल है शिक्षा के शेत्र में निशे तोर पर आप पर प्रिंसिपल है तो आप इस सवाल का जवाब दे पाएंगे हमें अच्छे से बंसल समू जो योगदान दे रहा है आप उसको किस तरह से देखती है बंसल समू शिक्षा के शेत्र में बरके कर रहा है और हम भी जहां रहता है कि नियुंतब शुल्क में अधित्तम दिया जाए तो बंसल ग्रूप से हम यहीं इंप्रेश हुए हैं कि यह शिक्षा के शेत्र में जो प्रचार पसर कर रहे हैं और विद्ध्यारतियों को जो लाप्रदान कर रहे हैं वो प्रशंस्निय हैं चलिए ठीक है डिरेक्ट यह स्ञлекशन दोराओं को अची सिक्षा देना और तक्निकी चेत्र में भी सराणी कारी कर रहा हमारे देश में मद्प्रदेश में तो मैं बंसल-समूँ को बहुत बहुत शुभ कामना हैν देता हूं और ऐसी कामना करता हूं सरस्वती जी से कि वो इस चेत्र में आगे भी इसी तरह हमारे देश में मदप्रदेश में काम करें और हमारे देश में अच्छे नागरिकों का देवलप्मेंट करें इस्टूडेंट के लिए आपकी प्रशनसा निश्यत रूप से बंसल समु को प्रोचसाहित करेगी टेक्निकल एजुकेशन को अच्छी तरह सिर्या समझती होंगी क्यों कि पीसियूंट है यह आप से जानना चाहेंगे बंसल समु की किन नीतियों को आप पसंद करती है टेक्निकल एजुकेशन में बंसल समु कि में बहुत सी नीतियां जिनको पसंद करती हूं पर कुछ ऐसी जैसे ठीकल पार्ट के साथ साथ प्रैक्टिकल चीजें भी हों जिसे अच्छा मतलब अनिमेशन के थूँ अच्छे से इस समझ में आते हैं वैसे तो सा उसके लिए वो बैस्ट है तो आपने रिया यह कहा कि साइंस डे टू डे लाइफ से बहुत जादा कनेक्ट करती है आपको डर नहीं लगता साइंस से बहुत से बच्छे तो बहुत डरते हैं और साइंस लेने से कत्राते हैं नहीं बिलकुल नहीं क्योंकि वो मुझे अच्छा लगता है इमेजिनेशन वाला पार्ट उसकी प्रैक्टिकल चीजों में मतलब उसे करना देखना अच्छे से वो मुझे पसंद है इसलिए बहुत खूब जो साइंस को बेसिक ढंग से समझने की कोशिश करें वो समझ सकता है इस बात को जो रिया ने कही कि साइंस हमारी डे टुडे लाइफ से हमें बहुत ज्यादा करती है चले मंदलोई सर आपसे समझेंगे बंसल समू के द्वारा टेक्निकल एजुकेशन हर वर्ग के शेत्रों में उपलब्ध हो सके इसके लिए क्या कदम उठा सकते हैं सर बंसल ग्रूप वैसे तो सिक्छा के शेत्र में टेक्निकल के शेत्र में सराहनी कर रहा है कारे हमारे प्रयास कर रहा है कि कोई भी बच्चा फीज के कारण या सुलक के कारण सिक्छा से बंचित नहीं हो वह विविन योजनाय प्रवाइट करके ऐसा मार्ग दर्शन करके बच्चों को सिक्छा के शेत्र में आगे बढ़ाने का भर्षक प्रयास कर रहा है ऐसा हम जो देख रहे में मन भी लगा रहता है हम जादा जादा देर तक पढ़ने के लिए बैठ सकते हैं अपना माइंड फ्रेश कर सकते हैं बिल्कुल प्रिंसिपल सरीता मैं आप से जाना चाहूंगी एक बात बच्चों की करियर काउंसलिंग बहुत जादा जरूरी होती है और देखा जाए तो जादा प्रिंसिपल का जो जुडाव होता है और आप जबकि एक महिला है तो आप से जुडाव बहुत ज़़ाभ ज़्यादा होगा बच्चों का क्यूकि आप समझ सकते हैं उनकी भावनाओं को तो कैसे आपन करियर काउंसलिंग करती है जिखे करियर के लिए हम बच्चों तो कि नाइन, टेंट लेवल पर जाके ही उनसे बाते करते हैं, विशे से रिलेटेड जो भी जानकारि उन्हें देते हैं, बच्चों का मोटोर है था तैंट के बाद सब्जेक्ट लेने का, लेकिन नाइन टेंट में उनके मांड में क्लियर हो जाए कि आगे हमें क्या करना है और किस सब्जेक्ट पर फोकस करना है, किसमें हमारा इंटरेस्ट है उसके बैसिस पर उनको हम गाइड लाइन देते हैं और विशेशग्यों से उनकी काउंसलिंग करवाते हैं और क्लियर करते हैं कि आप आगे जाके क्या कर सकते हो और कितने विशे आपके लिए खुले हैं बिल्कुल तो ऐसा बहुत बार होता होगा कि जब बच्चों के आप करियर कांसलिंग करते हैं तो बहुत बार कॉमन प्रॉब्लम्स बच्चों के निकल कर सामने आती होगी क्या कुछ कॉमन प्रॉब्लम्स होती है मैम वो हा जिया की को हमारा में मॉटो है कि अर ज में डीक हूठ करना दॉल्द शुर्क में मॉटो हमें निपल रा मतिक समस्या तेटा आरन राया अरहनद रिसनल करते हो जुद के हिर दो हम भी योजनाय चलाते हैं या फिर उन्हें खुद भी चूज करने में दिक्कत हो रही हो तो उसके लिए भी गाइड करते हैं बच्चो को अ बिल्कुल अरिया आप से जानना चाहूंगी लक्ष तो आपने निर्धारित कर लिया है कि आपको एंजीनिरिंग करना है अब उसको आप कैसे सचारू रूप से लाएंगी और कैसे उसके लिए अब तैयारी करेंगी अपनी पहले तो मैं मेरा स्लेवर्स कंप्लीट करके अच्छे से उसे जितना रिवीजन हो सके उतना करके क्योंकि मैंने सुना है कि प्रैक्टिस मेक्स दा मैंन परफेक्ट तो उस चीज की जितनी जल्दी प्रैक्टिस हो अच्छे से हो तो कॉंप्टिटिटिव एक्जाम में भी वह बहुत है बिल्कुल अच्छा अगर बात रिया की जाए पढ़ाई के अलावा किसी और चीज की तो क्या कुछ होबीज हैं आपकी होबीज तो बहुत हैं जो जैसे डांसिंग, सिंगिंग, टिकेट बगेर हैं मंदलोई सेर आपसे जानना चाहूंगी मैं बंसल समू पढ़े और पढ़े इस तरह का बंसल समू का एक उद्देश है उसको हर विद्यार्थी तक पहुँचाना है जैसा कि सहरिता मैं बता रही थी कि आपके स्कूल का भी कुछ उसी तरह का उद्देश है तो आप मेरी इस कोई भी समाज में कोई भी वर्ग सिक्षा से बंचीत नहीं रहे तो सबसे पहले तो उसका सिक्षा का प्रचार पसार करते हैं और सब तक पहुंचाते हैं कि बंसल समू कौन-कौन सी सिक्षा दे रहा है वो प्री नर्सरी से लेके एर्द क्लास तक और टेक्निकल नहीं यह कोई लन कर्र às- Athens सिक्षा अवस्यश्य हैं हमारे समाज में रहने के लिए उस लीए वह सबस्क्राइब यह दे रहा है और प्रयाद से सा कि जैसा कि अर्थि इसतरह की क् पराबलम नहीं होन्यवीश्चा वपएस्टप हो जो बंसल समू हसे शरहानी योगदान दे रहा है प्रयाज कर रहा है और टेकनिकल समू में भी आपसे आप सीख्चा लेते हैं तो उसका क्या एडवांटेज साइन्स समू से लेते हैं तो उसका क्या एडवांटेज है तो इस तरह से सिख्चा का प्रचार पसार करना है उसका मुख्य उद्देश है मिडम बंसल समू का थेंक्यू धन्यवाद बिल्कुल सर आपसे एक और बात समझना चाहूंगी अगर बात की जाए करिकुलर अक्टिविटीज की तो तस्वीरे तो हम दिखा रहे हैं प्राइम पे हार सेकेंडरी स्कूल की लेकिन कौन कौन सी ऐसी अक्टिविटीज है जो आप बच्चों से करवाते हैं स्कूल में स्कूल में क्या है स्पोर्ट टीचर हैं तो वह इंडोर गेम्स आउट्डेर गेम्स और जो तस्वीर में आप देख रहे हैं वह एक्ट्विटीज करवाते हैं कल्चर प्रोग्राम भी करवाते हैं तक कि विध्यारतियों को मैंडम एजूकेशन एक इंट्रेस्ट के साथ व गigmat色 करते हैं या उनको स्थक्ma करते हैं कि उनको यह लगे कि विध्याले जाना है और हमें करना है दिन व certains होती है ते हिस दियWow इस एक्टिवीटीटीnd बहुत खुश रहते हैं और बधूस रहते हैं और जो गेम्स बगडरां स्पोर्ट्टेवीटी होती ही कल्शeur प्रोग कि歌 और उसको द्यान रखते हैं मैं आपको बताना चाहते हमारे विद्याले में यह सर्राहनी बात्य कहले तक ब yük की चाहने टीन विद्यार्थि घर ऋवर्ड लर इंट कर देखिए आप हम सभी जानते हैं कि शिक्षा जरूरी है पर हर बच्चा 100% वाला हो जरूरी नहीं होता है इसलिए बच्चों की चहु मुखी विकास के लिए बच्चों में होता है हर क्वालिटी किसी को गाना पसंद होता है किसी को डांस पसंद होता है कोई अच्छा खेल ले प्रदशनी भी लगाते हैं, ताकि बच्चे क्रियेटिव माइंडर से साथ काम करें अपना, और उसी के साथ हम उनको गाइडलाइन भी देते हैं, और उसी से हमें पता चलता है कि इस बच्चे में ये गुण हैं, ये कला इसमें हैं, तो उसको विक्सित करने का पूरा प्रया प्रयाइड नहीं ले पाता है, और उसके पेरेंट्स से तो थोड़ा दबाव होता है, कि उसको पर्टिकुलर सबजेक्ट ही लेना है, तो आप पेरेंट्स की काउनसलिंग कैसे करते हैं, सरू. इस condition में क्या है पेरेंट्स को और छात्र को साथ में स्कूल में बुलाते हैं वो फिर पेरेंट्स को मतलब कौंस्लिंग करते हैं और उनको ये बोलते हैं कि जिस चीज में बच्चे को इंट्रेस्ट या रूची है उसी चीज में यदि आप आगे बढ़ाएंगे तो बच्चा सब्सक्राइब और अभी खुश रहेगा और बच्चा उसमें अच्छा एच्विमेंट करेगा तो वह हमारे देश का एक अच्छा नागरीग बनेगा आपके लिए भी सही हमारे लिए वी सही और दवाव में आके या इस्टेस में आके कोई भी व्यक्ति अपनी क्वालिटी क को बहुत अच्छा नहीं कर सकता मेरा ऐसा मानना है अगर बात की जाए डिजिटल एजुकेशन की क्योंकि आज कल डिजिटलाइजेशन काफी ज्यादा बढ़ रहा है इंडिया में भी अगर बात की जाए तो आप बच्चों को उस तरह का एजुकेशन कैसे देते उसके लिए प्रोवाइट की जाती है जो कंप्यूटर पर उनको वर्क बताती है और सिखाती है कि डिजिटल और यह सब होता है इसलिए अभी जो इस कोरोना काल में क्लासे सम कर पा रहे हैं तो उस एजुकेशन के कारण ही कर पा रहे हैं तो वो गाइडलाइन हम देते हैं बच्चों को और उस पर वर्क भी करते हैं डिजिटल एजुकेशन काफी ज्यादा जरूरी है रिया आपसे समझना चाहेंगे और आपसे जानना भी चाहेंगे कि आप जिस तरह से बता रही थी कि बहुत सी होबीज है आपके आपको क्या लगता है कि क्या पढ़ाई सिर्फ आवश्यक हो तो उसके अलावा अधर वक्स तो होते ही रहते हैं घर में दिन बर बट जिसका मन पढ़ाई में ही है वो सिर्फ अपनी पढ़ाई को भी प्रिफरेंस पहले देता है बिल्कुल शरिता जी आपसे जान लेते हैं जैसा कि रिया बता रही है कि उनको एंजिनेरिंग करना है ब जरूरी है बच्चों की रेगुलर स्टडी के लिए वो इस्कूलिंग करते हैं तो लिंक में बने रहते हैं तो उसका हम पूरा प्रयास करते हैं जिसे हमारा 9-12 का मौणिंग शिप में लगता है वो इसी परपस से लगाया चाता है कि बच्चे इसकूल स्कीप ना करें इसक करते हैं और ऐसा करते भी है mostly students rare case में ऐसा होता है कि बच्चा नहीं आ पा रहा है तो उसके लिए भी one and half two hours की classes हम plan करते हैं कि ताकि उसका study continue बनी रहें और इसके basis पर ही उनका career बनेगा तुरिया आपका क्या प्लान है आपको भी कुछ इस तरह के entrance exam engineering के लिए देने हैं यस देने हैं बिलकुल देने हैं तो कैसे तैयारी करती है उसकी मैंने तो सुना है कि बहुत ज्यादा पढ़ाई करनी पड़ती है उसके लिए और अपने mind को पूरा time fresh रखना पड़ता है उसको कैसे रखती है माइन तो फ्रेश जैसे meditation यूगा ये सब इस इन चीजों से माइन एकदम फ्रेश रहता है और माइन फ्रेश रहेगा तो अपने कोर्स के साथ अधर चीज़ेस भी होती रहती है जैसे आप पूल रहे हैं कि competition की तैयारी तो उनकी भी practice चलती ही रहती है अजले डिरेक्टर सर आप से समझ लेते हैं कि अगर जैसे कि बच्चा कोई particular field से belong करता है और उसको आगे क्या कुछ career option opt करना है उसके लिए क्या आपके school में कोई particular counseling होती है हमारे school में यह विशेश ध्यान रखा जाता है कि किस बच्चे को किस चैत्र में रूची या interest है उसको develop करने के लिए हमने वेवस्थाएं भी रखी है हमारे इदर एक दो एक्स्टा teachers भी है जो उसको जिस चीज में उनको interest है रूची है वहाँ पर उनको ले जाते हैं स्टेडियम में या इधर या जहाँ पर भी बच्चों को जाने का मोका फिसा singing चेत्र में वो उसको हम फ्फुल प्रयास करते हैं कि उनको वहाँ पर भेजे और बच्चे अफ्ष्चे नाम रोशन करें अपने। देस के ऐच्चे नागरिक बने ऐसा हम फ्फुल प्रयास करत सोचल मीडिया प्लाटफॉर्म्स आप चीजों में नहीं मतलब ज़रूरी रहता है उतना ही उस करती जरूरी मतलब क्या सोचल मीडिया प्लाटफॉर्मस से पढ़ाई या कुछ एंटेटेंमेंट का सूर्स entertainment source तो नहीं पर बिल्कुल चलिए अब मैम से समझ लेते हैं प्रिंसिपल मैम से जैसा कि रिया खुद भी कत्रा रही है बताने में शायद प्रिंसिपल डिरेक्टर दोनों साथ बेटे हैं इस लिए तो मैम आप से समझेंगे social media को किस तरह से use करना है ज्यादा या कम बच्चों को इस तरह की training भी दी जाती है क्या current में रहने के लिए हर चीज जरूरी रहती है और उसके negative और positive effect देखके उसको parents और teachers guide करें बच्चों को और उसका utilize करें क्योंकि कुछ कुछ benefit भी रहते हैं social media पर आप देख सकते हैं समझ सकते हैं और उसी basis पर बच्चे सीखते भी है कि क्या सही है और क्या गलत है पस यह कि उस पर एक control रहना चाहिए बच्चों का self भी और parents का थोड़ा नजर रहे कि बच्चे क्या कर रहे हैं बाकि social media या थोड़ा current में रहने के लिए ज़रूरी भी है अगर सर बात की जाए डेरेक्टर सर कॉमर्स ट्रीम की या बाइलोजी स्ट्रीम की और मैच साइन्स ट्रीम तो हमाई सा त्रिया जुड़ी ही हुई है तो उन बच्चों को कैसे guide किया जाता है बच्चों को जो उन्होंने डिसाइड कर लिया कि उनको subject choose करना है वो तो एक बार हो जाता है 10 के जस्ट बाद 11 में फिर उसके बाद उस faculties को हम रखते हैं और फिर जिन बच्चों ने जो field select किया है उनका कैसा development करते हैं उनको कैसे अधिक्तम सिख्चा दे सकते हैं और उनको guide भी करते हैं कि आपको समय का कैसे utilize करना है school में कितने steady करना है घर पे जाके कब steady करना है coaching में जाते आते समय कितना अपना समय सेयो करना है और बच्चे को steady के साथ साथ उसको खुद स्वस्त रहें वह उसके लिए क्या लगबख हलकी पुलकी diet plan क्या हो वह सब चीजों का overall development बच्चों में होता जब जाके वह एक अच्छा आपको output दे पाते हैं जो उनके parents के लिए आप हमारे लिए बच्चों के लिए सब के लिए खुशी का विसाय होता है बच्चों का अच्छा result उसकी खुशी डारेक्टर लोगों को बहुत अच्छी होती है बहुत अच्छा फील होता है तो वह सब चीजे को ध्यान में रखते हैं उनको आगे बढ़ाने का हम प्रयास करते हैं और अच्छी faculty रखते हैं बिल्कुल तो सबसे बड़ी बात यह है कि कोई एक particular stream को ही यहाँ पर प्रोटसाहित नहीं किया जा रहा है हर stream को ध्यान दिया जा रहा है हर stream के बच्चों पर चलिए student मारे साथ रिया उनसे जान लेते हैं देखिए रिया आप student हैं और बहुत से students इस वक्त आपको सुन रहे होंगे और आपसे समझना चाहेंगे कि आगे वो लोग किस तरह से अपने career को सुनिश्चत करें क्या संदेश देना चाहेंगे उन्हें उनके लिए तो मैं बस यही कहना चाहूंगी जो उन्हें आगे future में कुछ करना है तो उन्हें अपने लिए कुछ प्लान करके रखा होगा बस उसी को follow करें और अगर अगर मतलब confirm नहीं हो तो वो अपने teachers से अपने parents से consult करें एक बार उसके बाद decision ले बिलकुल अचलि प्र सारिता मैम आप क्या संदेश देना चाहेंगी अपने school के बच्चों को नहीं अगर बात की जाए और बच्चों की तो और बहुत बार ऐसा होता है कि बच्चे रा भटकते हैं ऐसे बच्चों को भी क्या संदेश आप देना चाहेंगी प्रिंसिपल जैसे मैं एक ही नजर से देखते हूं कि बच्चों का विकास हो बच्चे आगे बढ़ें खुश रहें और फिर यह ज़रूरी नहीं है कि हाँ इसका आगे बढ़ने का शेत्र शिक्षा ही हो शिक्षा ज़रूरी है कि शिक्षित होना चाहिए उसके साथ साथ भ बच्चों से विध्यारतियों से एक यही संदेश है कि वे सुस्तर हैं अपना एक लक्ष निर्धारित करें यह कारकरम का हमारा उद्देश भी यही था कि लक्ष है एक लक्ष होगा तो आप उस पर वर्क करेंगे महनत करेंगे और फिर सफलता के लिए आगे बढ़ेंगे तो वही शुब कामना है मेरी सभी के लिए है बिलकुल मंदोई सर आप से जानना चाहेंगे डिरेक्टर है एक पिता समान होता है डिरेक्टर स्कूल का क्या संदेश आप अपने स्कूल के बच्चों को और जो भी स्टूरेंट से उनको देना चाहेंगे और खास बात यही कि पेरेंट्स को क्या संदेश देना चाहेंगे क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है बच्चे के विकास में पेरेंट्स का सबसे बड़ा योगदान होता है होता है दहान नहीं देता या Faculty तो कहीं ने कहीं बच्चा माइनस होता है या parents भी कभी कभी कोई parents की अपनी रहती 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 उनका timing job लंबा रहता तो वह समय नहीं दे पाते है तो उन parents को लिदो के लिए भी आप समय दे तो विद्ध्याले में क्या करते हैं कि सभी मेरा एक मेन मोटो यह है मेडम की स्टूडेंट और प्रचार मेडम और इस्कूल का जो फैकल्टी है टीचा से सब मिलके यदि कोई अच्छा काम करेंगे तो निश्चित वो लक्ष को प्राप्ट करेंगे तो किसी का भी लूजर नहीं होना चाहिए डारेक्टर सर का भी नागरिक यदि वो मिलते हैं और आगे बढ़ते हैं तो हमारे देश में सुविवस्था आगे आगी और अच्छा तरक्की करेगा और हमारा देश विक्सित होगा बिलकुल तो सबसे बड़ी बात सर ने कहीं कि सबका योगदान होता है बच्चे के विकास में आप तीनों का हमारी इस खास पेशकुष में फिलहाल इतना ही कर फिर हाजर होंगे एक नए लक्ष के साथ तब तक के लिए दीजे चासुद